बल्कि मैं तो पार्लर वाले डर्मेटोलॉजिस्ट सबको बोल रही हूँ कि एक बार आप भी करके देखो। I am pretty sure आप भी बोलोगे कि भाई हाँ, रिजल्ट्स तो सेम ही हैं। It's very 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 powerful. Science and technology के एडवांसमेंट्स के चलते फेशियल दुनिया में आजकल hydra facial काफ़ी कमाल कर रहा है, जिसका मेन इंग्रेडिएंट है हाइलुरोनिक एसिड, जो कि ये दावा करता है कि आपकी स्किन पर बहत्तर घंटे के लिए मॉइस्चर को लॉक कर सकता है और उसकी वो जो यूथफुलनेस है उसको बरकरार रखता है। अगर आप अपनी स्किन पर डार्क सर्कल्स एक्सपीरियंस कर रहे हैं, अनइवन टोन एक्सपीरियंस कर रहे हैं, डलनेस एक्सपीरियंस कर रहे हैं, चेहरे का वो ग्लो गायब हो गया है, वो रोशनी गायब हो गई है, तो आपके नियर बाय सैलॉन्स के जितने भी लोग हैं और रिनाउंड डर्मेटोलॉजिस्ट आपको सजेस्ट करेंगे कि आपको hydra facial अवेल करना चाहिए। मैं चाहती हूँ कि मेरे परिवार के या जो भी लोग इस वीडियो को फिलहाल देख रहे हैं, अगर आपने hydra facial अपने लिए अवेल किया है तो नीचे लिखकर हमें उसका प्राइस अवश्य बताइएगा, आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा और कितने लंबे समय के लिए इसके रिजल्ट्स आपके लिए सस्टेन किए, ताकि हम भी इससे कुछ सीख सकें। मैंने जितने भी सैलॉन्स में और डर्मेटोलॉजिस्ट के पास इस फेशियल की इंक्वायरी करी, इसका मिनिमम चार्ज है छः हज़ार रुपये। जी हाँ, काफ़ी ज़्यादा हिट करता है आपकी पॉकेट को, इसीलिए सब लोग कंफर्टेबल नहीं हैं। इसीलिए मैंने सोचा कि एक बहुत ही सिंपल तरीका कि घर पर आप इस फेशियल को कर सकें और वैसे ही रिजल्ट्स पा सकें जैसा कि ये फेशियल आपको देता है, ये मैं कोशिश कर रही हूँ। मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। जैसा कि इस पूरे के पूरे प्रोसीजर में किया जाता है उसको मद्देनज़र रखते हुए मैंने बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स आपके किचन से चुने हैं जो कि आपको एग्जैक्टली वैसा ही रिजल्ट दे सकते हैं। मुझे पता है कि कुछ लोग शायद अभी विश्वास ना कर सकें, लेकिन मैं हमेशा कहूँगी प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं है, इसीलिए ट्राई कीजिए अपने लिए, चेकआउट कीजिए और फिर देखिए कि क्या रिजल्ट्स आपको मिलते हैं, because this is one of its own kind. यहाँ पर हम हाइलुरोनिक एसिड का ही सब्सटीट्यूट यूज़ करने वाले हैं आपकी स्किन को वो ग्लो वापस से देने के लिए। तो अगर विश्वास कर सकें तो पूरी वीडियो को देखिएगा, otherwise all the very best doing hydra hydra facial for yourself. आइए जानते हैं what all needs to be done. स्वागत है आप सभी का preity prerna के चैनल पर, जहां पर मैं स्किन केयर, हेयर केयर और हेल्थ केयर से रिलेटेड बहुत सारी खूबसूरत चीजें लेकर आती हूं। अगर आप ऑलरेडी परिवार का हिस्सा नहीं है तो यकीन मानिए सिर्फ आज के वीडियो को विटनेस कर लीजिए और खुद डिसाइड कीजिए कि आपको हमारा हिस्सा होना है या नहीं। नीचे आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ एक बहुत ही खूबसूरत सा hydra facial जो कि आप घर पर करने वाले हैं। भाई सब लोग नहीं अफोर्ड कर सकते हैं इतना एक्सपेंसिव फेशियल, लेकिन जो रिजल्ट्स आज आपको मिलने वाले हैं ना, आप बोलेंगे कि भाई क्यों ही कराना है पार्लर में। बल्कि मैं तो पार्लर वाले डर्मेटोलॉजिस्ट सबको बोल रही हूँ कि एक बार आप भी करके देखो। I am pretty sure आप भी बोलोगे कि भाई हाँ, रिजल्ट्स तो सेम ही हैं। It's very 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 powerful.
तो हमेशा की तरह रेमेडी को स्टार्ट करने से पहले मैं अपने पूरे परिवार को ये अवगत कराना चाहती हूँ कि हाइलुरोनिक एसिड जो कि इतना एक्सपेंसिव सीरम है, ये आपका शरीर खुद ही बना सकता है। जी हाँ, आपके शरीर में बहुत सारी जगह ऐसी होती हैं जहां पर ये खुद ही रहता है, खुद ही बनता रहता है। लेकिन क्योंकि आप पानी कम पीते हैं ना, बॉडी को डिहाइड्रेटेड कर देते हैं, मॉइस्चराइज नहीं रखते हैं, इस वजह से बॉडी को ये जो क्षमता होती है हाइलुरोनिक एसिड को बनाने की, वो कम हो जाती है। एजिंग इज अनदर प्रोसेस. लेकिन अगर आप पानी पीते रहते हैं, आप अच्छे से अपनी बॉडी को हाइड्रेटेड रखते हैं, सीजनल फ्रूट्स खाते हैं, फ्रेश फ्रूट्स खाते हैं, रॉ चीज़ें ज़्यादा खाते हैं, तो ये आपके शरीर में ऑलरेडी रेप्लेनिश्ड रहता है। इंटरनली आपकी बॉडी खुश रहती है और एक्सटर्नली कोई भी परेशानी आपके शरीर में नहीं आती है। इतनी सी बात अगर आपको समझ में आ जाए ना, यकीन मानिए कोई टॉपिकल एप्लीकेशन आपको चाहिए ही नहीं। मैं आप सभी से कहना चाहती हूँ कि आज जो प्रोसेस हम कर रहे हैं, हालांकि ये मेजॉरिटी ऑफ लोगों को सूट करेगा, बहुत अच्छे रिजल्ट्स देगा, लेकिन फिर भी एक वन परसेंट डाउट भी अगर है ना, take a patch test and then try it out for yourself. हम नहीं चाहते हैं किसी भी रेमेडी को आप you know negative light में देखें या करें। So please be sure about it first and then try it out for yourself. अब अगर आप पॉजिटिव हैं, सारी चीजें डूज एंड डोंट समझ चुके हैं, जल्दी से शुरू करते हैं application, what needs to be done. ये जो मेरी त्वचा है, ये मॉर्निंग में मुंह धोने के बाद सनस्क्रीन का एप्लीकेशन कर रखा है और उसके बाद लाइक दो तीन घंटे हो चुके हैं, उसके बाद मैं ये प्रोसेस शुरू कर रही हूँ। इस पूरे प्रोसेस के चार, अ, स्टेप्स हैं, जैसा कि नॉर्मल hydra facial में होता है। सबसे पहला स्टेप है क्लेंजिंग। आप चाहें तो सीधा फेस वॉश करके आ सकते हैं, अदरवाइज आपको ये वाला जो स्टेप है ये बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत मॉइस्चराइज आपकी स्किन को रखेगा। इसके लिए एक बोल में आपको लेना है दो बड़े चम्मच रॉ मिल्क। अगर रॉ मिल्क है तो बहुत ही बढ़िया, उसमें इतने सारे खूबसूरत न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो आपकी स्किन के लिए न्यूट्रिशन का भी काम करते हैं और क्लेंजर का भी काम करते हैं। लेकिन अगर पैस्चराइज्ड या उबला हुआ दूध है तो भी चलेगा, नो वरीज, ठीक है। तो दो बड़े चम्मच दूध लेने के बाद आपको इसमें लेना है एक बड़ा चम्मच ग्लिसरीन, जो कि हमारा कंपेनियन होने वाला है पूरे प्रोसेस का। अच्छे से आप इसे मिक्स कर लेंगे, पूरा एक जैसा हो जाना चाहिए। उसके बाद आप कॉटन की हेल्प से अपने चेहरे को अच्छे से क्लीन करेंगे। नाउ कुछ कॉटन पैड्स ऐसे होते हैं जो कि काफ़ी हार्श होते हैं या फिर सेंसिटिव स्किन ऐसी होती है कि हल्का सा भी रगड़ लगा तो सेंसिटिविटी आ जाती है। प्लीज़ मेक श्योर कि आप बहुत जेंटल हैंड से ये दोनों मिक्स आपको अपनी स्किन पर पहुंचाने हैं। अगर आपको ऐसे जन है कि कॉटन से भी रैशेज हो जाते हैं समथिंग, सिर्फ हाथ से इसको लीजिए और पूरे चेहरे पर अच्छे से मसाज कर लीजिए। अल्टीमेटली आप अपने चेहरे को क्लीन कर रहे हैं, रिप ऑफ कर रहे हैं। कोई भी प्रोडक्ट आपने लगाया है, कोई भी ऑयल है, कोई भी पोल्यूटेंट है, कोई भी क्लॉगिंग है, ये सब कुछ क्लीन कर देता है। ये इतना ताकतवर, अ, ब्लेंड है ना कि आप रात के समय सोते समय इसको अपने चेहरे पर लगाकर सो सकते हैं और नेक्स्ट डे मॉर्निंग जब आप चेहरा वॉश करेंगे ना, आपको फेस वॉश की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इनफैक्ट उसके बाद मॉइस्चराइजर की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इतना हाइड्रेट आपकी स्किन को कर देता है।
क्लेंसिंग करने के बाद आता है step number two which is an exfoliation. लेकिन यहाँ पर हम स्क्रब का इस्तेमाल नहीं करेंगे। हम अपनी स्किन को हाइड्रेट कर रहे हैं, मॉइस्चराइज कर रहे हैं, उसको सपल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, फर्म करने की कोशिश कर रहे हैं, तो स्क्रबिंग यहाँ नहीं होगी, लेकिन एक्सफोलिएशन फिर भी होगा। इसके लिए एक बोल में आपको लेना है एक बड़ा चम्मच बेसन यानी कि ग्राम फ्लावर। अगर आपको ऐसे जन है जो बेसन के लिए कंफर्टेबल नहीं है, आप मसूर दाल पिसी हुई बिल्कुल अच्छे से छनी हुई वो यहाँ ले सकते हैं, दैट्स इट। इसको आप पानी से डाइल्यूट कर लेंगे और इसको लेकर आप अपने, अगर सिर्फ टी जोन आपका परेशान है जहाँ पे ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स होते हैं, क्लॉगिंग होती है, तो आप सिर्फ टी जोन, टी जोन कर लीजिए। पर क्योंकि बेसन बहुत ही बढ़िया एक्सफोलिएटर है और मेरी ऑयली स्किन है, इसलिए मैंने पूरे के पूरे चेहरे पर बहुत हल्के हाथों से इसको मसाज किया है। आपको इसे सूखने नहीं देना है, सिर्फ gentle massaging all over your face. थोड़ा सा ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट कीजिए आपके उन एरियाज में जहाँ पर आपको डार्कनिंग है, क्लॉगिंग है, यू नो, डार्क स्पॉट्स हैं, पिगमेंटेशन, जो भी परेशानी है वहाँ पर थोड़ा ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट कीजिए। आपको इसे अपनी त्वचा पर सुखाना नहीं है। देखिए वैसे तो हमें DIY जो फेस वॉश है उसमें बेसन है, लेकिन आज सिर्फ बेसन का एप्लीकेशन भी यकीन मानिए जब आप करेंगे ना आपको फील होगा कि यार क्या रेमेडीज़ हैं ये, हम क्यों मार्केट की इतनी सारी चीज़ें लेते रहते हैं, इतना सब कुछ इन्वेस्ट करते हैं। सिर्फ बेसन और पानी ने आज जो मेरी स्किन को एक्सफोलिएट किया ना, आई वाज लाइक कि मैं शायद अपना DIY फेस वॉश भी भूल गई, इतना खूबसूरत रिजल्ट आपको मिलता है। तो मैं आपको ये छोटी छोटी चीज़ें जो आप करते रहते हैं ना, यू कीप ऑन हसलिंग, आपको बहुत सारी नई नई चीज़ें पता चलती रहती हैं, इनकी ताकत पता चलती रहती है। So please believe in the remedy and try it out for yourself. अच्छे से अपने पूरे you know जो आई मेकअप करते हैं, जैसा कि मैं काजल का इस्तेमाल काफ़ी रेगुलरली करती हूँ, तो आंखों के नीचे वॉश कीजिए, आई लैशेस को क्लीन कीजिए, अपनी आईब्राउज को क्लीन कीजिए, क्योंकि वहाँ भी हम कभी कभी यू नो फिल करते हैं। तो अच्छे से पूरे चेहरे को क्लीन करके, गर्दन को क्लीन करके and then wipe it off. Also I want to mention it very clearly कि इस पूरे प्रोसेस के दौरान मैंने सिर्फ एक मग पानी का इस्तेमाल किया है, थोड़ा सा और क्योंकि मैंने वॉश भी किया था। सो प्लीज़ मेक श्योर कि आप पानी वेस्ट ना करें। Facial का मतलब ये नहीं है कि आप भाई नल ऑन करके और लगे हुए Facial करने में, no, please save water, don't waste water. हाथ जोड़ के विनती है आपसे। तो अच्छे से जब ये सुखाना नहीं है, आपने अच्छे से क्लीन कर दिया है, बेसन के अंदर सारा डर्ट ऑलरेडी आ चुका है, आप इसको वाइप क्लीन कर देंगे अच्छे से। लेकिन बेसन जैसा कि उसका नाम है, बिना सने तो वो आपको रखता नहीं है, इसीलिए अच्छे से वाइप क्लीन करने के बाद आपको एक बार स्प्लैश करना पड़ेगा, यू हैव नो चॉइस। तो अच्छे से स्प्लैश करके वो जो छोटे छोटे दाने टाइप रह जाते हैं बेसन के, वो हट जाएंगे और आपका चेहरा बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। आई वाज सुपर हैप्पी। आप भी अपना एक्सपीरियंस बेसन के बाद जरूर बताइएगा कैसा रहा। Third step, the most important and the most exciting step is the massaging cream, जो कि हम यहाँ प्रिपेयर करने वाले हैं आपकी स्किन के लिए। ये इतनी इंपॉर्टेंट होने वाली है कि इसको यूज़ करने के बाद आप बोलेंगे कि भाई बस पूरे प्रोसेस का मेन चीज़ यही थी जिसकी वजह से आपके चेहरे पर वो Glow आया है, वो यू नो वो खूबसूरती आई है, वो पिंकिशनेस आई है।
जो कि आपको कॉन्फिडेंट फील कराएगी कि यस, इसने बहुत सुंदर काम किया है। इस मसाजिंग क्रीम को प्रिपेयर करने के लिए सबसे पहला इंग्रेडिएंट एक बोल में आपको लेना है एक बड़ा चम्मच बीट रूट पाउडर। देखिए ये जो बीट रूट पाउडर है ये उन लोगों के लिए कन्वीनियंट है जो कि ऑफिस जाते हैं, टाइम नहीं है भाई रेमेडीज करने के लिए एंड दिस एंड दैट, उनके लिए बहुत कन्वीनियंट है। इसको आप पानी में घोलिए, पी जाइए, आप इसको रेमेडीज में मिलाइए, लगा लीजिए, उनके लिए कन्वीनियंट है। अगर आपके घर में चुकंदर है, बीट रूट है असली वाला, छीलिए, अच्छे से कद्दूकस कीजिए, दो बड़े चम्मच इसका जूस निकालिए और उसका इस्तेमाल कीजिए। समझ में आया? ज़रूरी नहीं है कि हर बार आपको पाउडर ही ऑर्डर करना है, जूस से ज़्यादा अच्छी क्रीम बनेगी, मैं आपको बता रही हूँ। ये तो सिर्फ सहूलियत के पर्पज से यहाँ बताया जा रहा है। इसमें आपको लेना है आपका दूसरा इंग्रेडिएंट जो कि इसको एक्चुअल में क्रीम वाली कंसिस्टेंसी देगा, जो कि है एक बड़ा चम्मच एलोवेरा जेल, जिसके लिए आप कंफर्टेबल हैं उसका इस्तेमाल कीजिए। ट्रांसपेरेंट मैं हमेशा बोलती हूँ कि प्रेफर कीजिए, बाकी आपकी मर्जी है। तीसरा इंग्रेडिएंट जिसको आपको यहाँ पर लेना है वो है एक बड़ा चम्मच रोज वाटर। अगर डिस्टिल्ड वाटर है आपके पास तो वो भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। और चौथी चीज़ जो आपको लेनी है वो है एक बड़ा चम्मच जो हमारा मेन है, that is glycerine over here. सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए, मतलब मिक्स होते हुए देखिए ना, प्रोसेस भी इंजॉय कीजिए, देखिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स आप अपने चेहरे पर लगाने वाले हैं और क्या मैजिक है आपके लिए करने वाले हैं। अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद ये कुछ ऐसा खूबसूरत सा you know reddish colour का आ जाता है। इसको आपको लेना है और पूरे चेहरे पर अच्छे से मसाज करनी है, जितनी आपको आती है, जैसी आपको आती है, जितना आप कर सकते हैं। चेहरे का कोई भी पार्ट नहीं छोड़ना है। आंखों के आस का आसपास का एरिया छोड़ दीजिए। आपको यहाँ वार्निंग लिखी होती है ना, इसमें वार्निंग नहीं है, इसमें बोला है सब जगह लगाओ, आईब्रोज पे लगाओ, आंखों के ऊपर लगाओ, नीचे लगाओ, सब जगह लगाओ, लिप्स पे लगाओ, एवरी पॉसिबल वे, एंड अच्छे से मसाज कीजिए। अच्छे से मसाज, मतलब थिक कोट लगाइए और फिर मसाज कीजिए। हल्का हल्का आपको लगे कि एब्जॉर्ब हो रहा है, फिर से लगा, नो वरीज एट ऑल। अच्छे से पूरी गर्दन पर, पूरे चेहरे पर मसाज कीजिए, वो पिंकिश ग्लो अपनी स्किन को दीजिए। स्किन फूड है ये लिटरली। और उसके बाद जब ये अच्छे से आप कंटेंट हो जाए कि भैया बहुत अच्छी हमने मसाजिंग कर ली है, wipe clean your face properly. और उसके बाद वही जो आपने पानी रखा है उसको अच्छे से you know मैंने सिर्फ आधा मग पानी लिया था इनिशियली और उसी से मैंने यहाँ तक you know तीन स्टेप कंप्लीट कर लिए थे। सिर्फ आधा मग पानी ही इस्तेमाल हुआ है। वो सभी लोग जो कह रहे हैं फिर एक बाल्टी लगेगी कपड़े को धोने में, तो कपड़ा भी इतना सही लिया है मैंने, ठीक है। तो अच्छे से आपको अपने चेहरे को क्लीन करना है, पानी भी वेस्ट नहीं करना है। इस मसाजिंग क्रीम में हमने बीट रूट पाउडर का इस्तेमाल किया है या आपने बीट रूट जूस का इस्तेमाल किया है, जिसमें विटामिन सी का भंडार होता है। और आप सभी जानते हैं कि vitamin C plus hyaluronic acid is a complete package जो आपकी स्किन को यूथफुल रख सकता है। पता थी ना ये बात? तो आप देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है इस मास्क में, विटामिन सी भी है और हाइलुरोनिक एसिड का सब्स्टिट्यूट भी है, दोनों मिलके काम कर रहे हैं, तो मैजिक तो होना ही है, ऑब्वियस सी बात है। पूरे चेहरे को अच्छे से वाइप क्लीन करने के बाद अगर आप कोई ऐसे जन है जो मेरी तरह की एक बार तो स्प्लैश मारना ही चाहिए क्योंकि कहीं ना कहीं लगी रह, लगा रह जाता है, तो एक बार स्प्लैश कर लीजिए और उसके बाद पैड ड्राई कीजिए अपने चेहरे को और थोड़ी देर तो अपने आप को एडमायर कीजिए, क्योंकि आप बोलेंगे कि भैया जितनी बार भी फेस वॉश करते हैं, कोई भी प्रोसेस करते हैं, तो स्किन हल्की सी, चाहे वन परसेंट लगे, हल्का सा खिंचाव महसूस होता है। इसको करने के बाद आई बेट यू, क्योंकि ग्लिसरीन का इस्तेमाल हुआ है विच इज़ सो पोटेंट, ये आपकी स्किन को किसी भी लेवल पर, अ, यू नो अकड़न या डिहाइड्रेटेड या ड्राई फील नहीं होने देती है, आपको इतना अच्छा महसूस होता है। डन। इसके बाद थोड़ी देर रिजॉइस कर लीजिए, लेकिन क्योंकि हमने बहुत सारी मसाजिंग की है, हीट प्रोड्यूस होती है, तो इस पूरी चीज़ को लॉक करना बहुत आवश्यक होता है। इसीलिए आता है step number four which is a mask, जिसके लिए आपको यहाँ पर चाहिए एक बड़ा चम्मच मुल्तानी मिट्टी। आप जिस चीज़ के लिए कंफर्टेबल है ना मास्क के लिए, आप वो ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं आपको यही लेना है। अगर आप राइस फ्लावर के लिए कंफर्टेबल है तो आप वो ले सकते हैं, लेकिन अगेन वो थोड़ा सा डिहाइड्रेट करता है, आपकी मर्जी जिसके लिए आप कंफर्टेबल हैं। और इसमें आपको लेना है एक से दो बड़े चम्मच, जितना भी आपको you know उसको मिक्सचर बनाने के लिए चाहिए उतना आप इसमें ग्लिसरीन लेंगे और अच्छे से मिक्स करके पेस्ट बना लेंगे and apply it on your smooth skin already. अच्छे से लगा के एंड लेट इट बी। आंखों के पास फिलहाल ना लगाएं, हालांकि ये फेस मास्क सूखता नहीं है, ग्लिसरीन है इसमें, तो ये सूखेगा तो बिल्कुल भी नहीं। फाइव टेन मिनट्स के लिए आपको सिर्फ अपने पोर्स को थोड़ा सा रिलैक्स करना है, that's it. Ten minutes is like something आप, आपको लगेगा डन, जो होना था हो चुका है। इसके बाद आप वाइप क्लीन, वाइप क्लीन करेंगे और क्लीनिंग के दौरान आप अपने आंखों के आसपास भी लगा सकते हैं, सिर्फ इतना कि बस लगाया और पोंछ दिया, इतना ही आप कर सकते हैं। और अच्छे से वाइप क्लीन करने के बाद आई I mean mean, आपने कभी भी, हमने डायमंड फेशियल किया है चैनल पर, हमने बहुत सारे ग्लास glassskin challenge किया है। आई चैलेंज यू कि इसका एक्सपीरियंस बिल्कुल अलग होगा, बिल्कुल डिफरेंट होगा और आप किसी भी फेशियल को, hydra facial तो छोड़िए, किसी भी फेशियल को ये मात दे देगा। ट्राई करके देखिए। मैं I am not against anybody, मैं फिर से बोलना चाहती हूँ, हर वीडियो में बोलती हूँ कि I am not against the salon services, I am not against dermatologist जैसा कि आप लोग लिखते हैं। ये सिंपल चीज़ें हैं जो मैं घर पर कर रही हूँ और बेहतरीन रिजल्ट्स पा रही हूँ और वही मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। ये मेरा कॉन्फिडेंस है जो कि मैं एम्पलीफाई करके अपने परिवार के साथ यहाँ शेयर कर रही हूँ। कोई भी ऑफेंड ना हो, कोई भी नेगेटिव ना सोचे, हम जो कुछ भी कर रहे हैं it's for everybody, so please come join us and don't feel anything negative about anything, ठीक है? तो इसको जब आप वाइप ऑफ कर लेंगे मास्क को, आप बहुत खुश होने वाले हैं। मैंने मॉइस्चराइजेशन भी नहीं करा, मेरी ऑयली स्किन है और मुझे बहुत अच्छा लगा, मेरी स्किन एकदम हेल्दी थी, ज़बरदस्ती का मॉइस्चराइजेशन मैं नहीं करना चाहती थी इसलिए मैंने नहीं किया।
मैंने सिर्फ सनस्क्रीन का एप्लीकेशन किया अभी वीडियो के लिए रेडी होने से पहले, and that's it. I didn't do anything. सिर्फ सनस्क्रीन मैंने अभी पहना है, लिप ग्लॉस है और काजल और आई शेडो है, that's it. And I am, I am very happy, I am very very happy. और मैं और भी हैप्पी हो जाऊंगी जब आप इसको ट्राई करके वापस हमें बताएंगे कि मैजिक हो गया प्रेरणा, हमें बहुत अच्छा लगा। You will be really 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 happy. So please go, सारी चीज़ें बटोरिए जो जो मैंने बोली हैं, ट्राई कीजिए इत्मीनान से, रिलैक्स होके। मैंने सारी चीज़ें बना ली थी, मैं इत्मीनान से सारी चीज़ें अपने पास रख के बैठी थी, मग में पानी लेकर बैठी थी, कॉटन पैड्स लेके बैठी थी, and I enjoyed the entire process, believe me. So please do it for yourself और अपना एक्सपीरियंस, अपने रिजल्ट्स हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। I see you in the next one. Take care.